मैं Rajeev Ranjan का रुख कर लेती हूँ विश्लेषण के लिए, क्योंकि हमारी नजर Lok Sabha पर लगातार बनी हुई है, अपडेट आप तक पहुंचाते रहेंगे। तीन सिचुएशन यहाँ पर राजीव बनी हुई हैं, इनका विश्लेषण जरूरी है। एक तो जो कुमार गौरव जिक्र कर रहे थे कि पहली बार नहीं हो रहा है, उन्नीस सौ बावन और छिहत्तर में हो चुका है Loksabha Speaker के लिए चुनाव, तो ये पहली बार नहीं है। दूसरा ये कि आप लंबे समय से देखिए, यूपीए के कार्यकाल से देखिए, जो उपाध्यक्ष का पद है वो विपक्ष के पास ही रहता है, तो इस बार ये नौबत क्यों आई है? और तीसरा, जनता ने तो मैंडेट दिया है दोनों को काम करने के लिए, आज जो टकराव की स्थिति बनी हुई है इसको आप लोकतंत्र के लिए कैसे देख रहे हैं?
देखिए विपनेश, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की एक कविता की लाइनें हैं कि छोटे दिल से कोई बड़ा नहीं होता और टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। तो ये जो सियासत में तंगदिली देखी जा रही है और ये जो टकराहट की स्थिति है उसी की वजह से जिस तरह से विपक्ष को ताकत मिली है और पिछले कई चार से ज़्यादा Lok Sabha चुनाव में मैं कह सकता हूँ 2004, 2009, 2014, 2019, इन चार में कम से कम विपक्ष का भी इतना मजबूत नहीं रहा कि चुनाव पूर्व गठबंधन 200 से ज़्यादा सीटें लेकर के आया हो। तो ये अगर आप देखें तो विपक्ष को जो ये ताकत मिली है वो
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
उससे अपना, अपनी ताकत का प्रदर्शन भी करना चाह रहा है। अगर आप Deputy Speaker पद के लिए कहें, देखिए ये बात तो ऑन रिकॉर्ड राहुल गांधी ने कह दी कि हम स्पीकर के लिए सर्वसम्मति के लिए तैयार हैं और हमको Deputy Speaker पद का चाहिए।
हम्म।
राजनाथ सिंह ने भरोसा दिया था, अभी तक फोन नहीं आया। ये बात उन्होंने ऑन रिकॉर्ड की, इसका मतलब है कि यहाँ तक बात हो चुकी थी कि विपक्ष सर्वसम्मति के लिए स्पीकर के लिए तैयार था, लेकिन उसे Deputy Speaker पद चाहिए था। ये प्रथाएं, ये प्रथा और संसदीय परंपरा रही है, लेकिन आपको पता है कि जब बहुमत ज़रूरत से ज़्यादा मिला है तो सरकारों ने, और ख़ास करके एक पार्टी को, तो सरकारों ने प्रथाओं और परंपराओं को कुचला भी है।
बिल्कुल।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पिछले दो चुनाव में बीजेपी को जिस तरह से आ, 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 बहुमत मिला है, उसमें आप देखिए 2014 से उन्नीस से 24 तक उन्होंने Deputy Speaker पद ही आ, आ, किसी को नहीं दिया। और ये शायद आज़ादी के बाद शायद ऐसा होगा, मेरे देखने में तो ऐसा ही है कि पाँच साल तक Deputy Speaker पद न दिया गया हो किसी को, किसी को रखा न गया हो, ये शायद पहली बार हुआ हो। और अगर आप 2004 और 9 का देखिए, मुझे अच्छी तरह से याद है, वहाँ एक सौ उनसठ एक बार और एक सौ इक्यासी एक बार, एक सौ इक्यासी सीटें एनडीए को आई थी 2004 में, वो एक सौ उनसठ आई थी 2009 में और 200 से ज़्यादा यूपीए को आई थी। अगर आप देखें तो 2004 में मनमोहन सिंह के प्रधानमंत्री बनने के बाद वो किस्सा हर जगह है कि प्रकाश सिंह बादल ने अटल बिहारी वाजपेयी और आडवाणी को फ़ोन करके कहा, जबकि 136 सीटें बीजेपी के पास थी और 8 सीटें अकाली दल के पास थी, तो उन्होंने फ़ोन करके कहा कि चूंकि कांग्रेस पार्टी ने सिख प्रधानमंत्री बना दिया है, इसलिए आप लोगों को हमारे सांसद चरण सिंह, चरणजीत सिंह, चरण सिंह अटवाल, अटवाल नाम से मैं उनको जानता हूं, अटवाल जी का नाम उन्होंने प्रपोज किया कि सिख Deputy Speaker का पद हमारी पार्टी को इस नेता को दिया जाना चाहिए।
हम्म।
आडवाणी जी और अटल जी को उनकी राय ठीक लगी और उन्होंने सत्ता पक्ष से संपर्क साधा और उन्हें Deputy Speaker पद यूनानिमसली यानी सर्वसम्मति से Deputy Speaker का पद दे दिया गया। तो इस तरीके से उस समय 2004 से 9 सोमनाथ चटर्जी जो कि प्रोटेम स्पीकर भी थे और उन्हें स्पीकर बनाया गया क्योंकि वो सीनियर मोस्ट थे। 2009 से 14 तक में भी यही स्थिति आई, भारतीय जनता पार्टी की सीटें तो कम हो गई, आ, सीटों कम होने के बावजूद डेढ़ सौ से कम, डेढ़ सौ के आसपास एनडीए की सीटें थे, बावजूद इसके आ, उस समय की यूपीए सरकार ने सर्वसम्मति से करिया मुंडा जो कि बीजेपी से झारखंड से आते थे उन्हें Deputy Speaker दिया।
जी।
अब 2014, 19 से 14 से 19 में था वो एआईडीएमके यानी अपने सहयोगी दल को बीजेपी ने दिया एक बार Deputy Speaker, दूसरी बार किसी को नहीं दिया। और इस बार जो मुझे लगता है कि Deputy Speaker पद बीजेपी जो है डी पुरंदेश्वरी देवी को देना चाहती है, जो कि चंद्रबाबू नायडू की रिश्ते में साली लगती है और वो बीजेपी की अध्यक्ष इस समय आंध्र प्रदेश की है। वो हालांकि वो पहले कांग्रेस में थी, कांग्रेस में मिनिस्टर भी थी, उन्हें देना चाहती है और इस उसकी मंशा पहले से है क्योंकि टीडीपी भी उनके नाम पे एक सॉफ्ट कॉर्नर रखती है।
जी।
तो मामला यह है कि विपक्ष को दो चीज़ों पर मेरी जानकारी के मुताबिक आपत्ति थी। पहली ये कि वो ओम प्रकाश बिरला के नाम पर उनको ऐतराज था, क्योंकि जैसा हमारे वरिष्ठ सहयोगी संजीव जी ने बताया कि डेढ़ सौ सांसदों को आज़ादी में पहली बार सस्पेंड करने का जो श्रेय है वो उन्हीं के नाम पर है, तो विपक्ष को उनके नाम से ऐतराज था। दूसरे, पिछले पीछे आ, आ, मोदी सरकार ने जिस तरह का संसद का जो अनुभव विपक्ष का है उसमें वो Deputy Speaker पद पर भरोसा पहले लेना चाहते थे। लेकिन बात और तर्क और सच्चाई ये है कि लोकतंत्र अंगगणित का खेल है और एनडीए के पास इतनी सीटें हैं कि वो स्पीकर और Deputy Speaker पद का चुनाव होने के बावजूद भी आ, क्योंकि कई बार ऐसी स्थितियां फंसती हैं जब स्पीकर सदन में नहीं होते और सरकार के लिए असहज स्थिति होती है, Deputy Speaker चेयर पे होते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
मुझे लगता है दोनों पदों पर चुनाव होगा और दोनों पद एनडीए अपने पास रखेगा।
बिल्कुल।